Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आज मैं हाजिर हूँ आपके सामने एक नया डिज़ाइन लेके, जिसको मैं सिल्की थ्रेड से बनाऊंगी और मैं टू लेयर्स यूज़ कर रही हूँ सिल्की थ्रेड से। आप मल्टी शेड में भी यूज़ कर सकते हैं और आप अगर आपको आसानी है आप वन लेयर भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप बिगनर्स हैं, न्यू कमर्स हैं तो आप टू की बजाय थ्री लेयर्स यूज़ किया कीजिए जो कि सिल्की थ्रेड में होती हैं यहाँ पे ऐसे। और अगर आप कॉटन थ्रेड यूज़ कर रहे हैं तो वो तो सबसे ज़्यादा बेस्ट है, वो तो आपके लिए बहुत आसानी होगी उससे डिज़ाइन बनाना। तो चलिए आज का डिज़ाइन हम स्टार्ट करते हैं। काइंडली जिन लोगों ने अभी अभी ट्यून किया है मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कमेंट और शेयर भी किया कीजिए। Thank you. सबसे पहले हम अपने डिज़ाइन के लिए नॉट बनाएंगे। सिंपली not बनानी है, इससे आपका डिज़ाइन सिक्योर हो जाता है और खुलने का भी ख़तरा नहीं होता। सबसे पहले इसको हम अटैच करेंगे अपने फैब्रिक के साथ, सिंगल crochet के साथ। कुछ इस तरह से। टू चेन लेने के बाद यहाँ पे मैं कुछ सूटेबल डिस्टेंस पे डबल crochet बनाऊंगी। Double crochet, two double crochet, एक स्पेस में हम टू डबल crochet बनाएंगे। फिर थ्री चेन लेनी है, one two three, three chain लेने के बाद फोर डबल crochet बनाना है इस वाली स्पेस में से। और ये वाले डबल crochet टू टाइम्स जो हैं वो हमने कवर करने हैं अपने नेक्स्ट फोर डबल crochet के साथ। सो इस वाली स्पेस में मैं बनाऊंगी four time double crochet, one double crochet, two double crochet, three double crochet and four double crochet. Four double crochet बनाने के बाद हम इसकी लुक देखेंगे। आप देख सकते हैं इसकी लुक ऐसी आएगी और बहुत खूबसूरत लगता है ये वाला डिज़ाइन। नेक्स्ट पे हम फिर से डबल crochet बनाएंगे सेम डिस्टेंस पे, टू टाइम बनाएंगे एक ही जगह पे। डिस्टेंस सेम लेना है। अगर आपको कोई मसला हो रहा है तो आप इस तरह इसको अपने डिस्टेंस को इस तरह मेजर कर सकते हैं। Double crochet, one double crochet, Two double crochet, same space में टू डबल crochet लेना है और फिर इसके ऊपर हमने three chain plus three chain plus four double crochet बनाना है इस वाली स्पेस में से, इन दोनों डबल crochet को कवर करते हुए। One two two double crochet, three double crochet और four double crochet. Four double crochet के बाद फिर से हमने नेक्स्ट स्टेप के लिए डबल crochet लेना है और हमने इस तरह से अपना डिस्टेंस मेजर करना है और आप डिस्टेंस सेम ही रखिएगा। One double crochet, two double crochet. ये जो टू डबल crochet हैं इनके ऊपर से हमने फोर टाइम डबल crochet बनाना है। Three chain plus four double crochet इनको कवर करते हुए बनाना है। One double crochet, two double crochet, three double crochet and four double crochet. Four double crochet के फ़ौरन बाद हमें यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप के लिए फिर से डबल crochet लेना है, टू टाइम लेना है एक ही जगह पे। ये हमारे डिज़ाइन की रिक्वायरमेंट्स हैं जिससे आपको डिज़ाइन की खूबसूरती का पता चलेगा। आप देख सकते हैं इसके नीचे हमने टू डबल crochet कवर किए हैं, इसीलिए ये वाला डिज़ाइन कुछ ऐसे दिख रहा है। अगर आप सिंगल crochet से बनाएंगे तो इसकी लुक थोड़ी चेंज होगी। मैं आपको और भी डिज़ाइन बना के दिखाती हूँ ताकि आपको ठीक से समझ में आए। आप देख सकते हैं ये बहुत खूबसूरत डिज़ाइन बनता है। ये इसकी बैक साइड है और ये इसका फ्रंट साइड है। इस तरह से कुछ आप इससे अपने दामन और गले पे, अपने बाजू के डिज़ाइन पे और अपने दुपट्टे के पल्लू पे, साड़ी के पल्लू पे कहीं भी बना सकते हैं इजीली। हर कोई मिनटों में इस डिज़ाइन को बना सकता है। इस डिज़ाइन के लिए हमें बेस रो की भी ज़रूरत नहीं होती। अगर आपको सिल्की थ्रेड से थोड़ी सी मुश्किल होती है फ़र्स्ट टाइम में, तो आप सबसे पहले किसी भी डिज़ाइन को बनाना चाहते हैं तो आप सबसे पहले कॉटन थ्रेड ले लें, एंकर का कॉटन थ्रेड लें, वो इजीली आप कैरी कर सकते हैं। उसके बाद फिर हम आहिस्ता आहिस्ता सिल्की थ्रेड भी बना सकते हैं। आप देख सकते हैं ये वाली फर्स्ट रो कंप्लीट करने के बाद मैं यहाँ पे इसको कट कर दूँगी और जितनी रिक्वायर्ड लेंथ आपको चाहिए आप उस लेंथ के हिसाब से अपनी फर्स्ट रो कंप्लीट करेंगे।
ये टू रोज़ वाला डिज़ाइन है तो सेकंड रो के लिए मैं सेकंड कलर यूज़ करूँगी। आप चाहें तो सेम कलर के साथ भी सेकंड रो बना सकते हैं, बट इसके लिए हमें यहाँ से फर्स्ट से स्टार्ट करना होगा। तो मैं सेकंड रो के लिए पिंक कलर का थ्रेड यूज़ करूँगी, silky thread mix and match करके। आप सिंगल थ्रेड भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे टू लेयर्स यूज़ करूँगी। सबसे पहले मैं इसको नॉट बनाऊँगी। नॉट बनाने के साथ ही हमने जो पहले रो बनाई है, फर्स्ट वाली रो बनाई है हमने, उसके फर्स्ट वाले एज पे हम इसको अटैच करेंगे सिंगल crochet के साथ। सिंगल crochet के साथ अटैच करने के बाद इसके ऊपर हमें वन चेन बनानी है। वन वन चेन बनाने के बाद यहाँ पे डबल crochet लेना है इस वाले स्पेस में, यहाँ से डबल crochet लेना है, कुछ इस तरह से बन जाएगा ये। और डबल crochet लेने के साथ हमें यहाँ पे थ्री टाइम पीकॉट्स बनाने हैं थ्री चेन के साथ। One two three chain, one picot को सिंगल crochet किया, one two three, three chain लिया, फिर से इसको सिंगल crochet किया इसी स्पेस में, again three chain, one two three, three chain और इसको हमने पिकॉट कर दिया इसके साथ। और ये कुछ इस तरह से डिज़ाइन बनेगा थ्री चेन के साथ। और इसको हमने यहाँ पे नेक्स्ट वाला जो हमारा लीफ है उसके एज पे हमने इसको सिंगल crochet करना है। सिंगल crochet करने के बाद फिर से वन चेन लेनी है और फिर डबल crochet बनाना है हमने इस स्पेस में कुछ इस तरह से। और इस जगह पे हमें थ्री पीकॉट का फ्लावर बनाना है। One two three chain, single crochet, one two three chain, फिर से single crochet, one two three और सिंगल crochet. सिंगल crochet करने के बाद हमने इसको अपने नेक्स्ट वाले पेटल के एज पे सिंगल crochet करना है। ये कुछ इस तरह से हमारा डिज़ाइन बनेगा। एक बार फिर से मैं बना के दिखाऊंगी। यहाँ से सिंगल crochet लेने के बाद one chain plus one double crochet इस वाली स्पेस में से लेना है हमने डबल crochet, और इस स्पेस में हमें थ्री फ्लावर, थ्री पीकॉट्स का फ्लावर बनाना है। One two three chain single crochet, One two three, three chain single crochet, one two three chain और सिंगल crochet. थ्री टाइम इसको कंप्लीट करने के बाद हमने इसको नेक्स्ट पेटल के एज पे इसको हमने सिंगल crochet कर देना है। कुछ इस तरह से हमारा डिज़ाइन बनेगा। मैं आपको और भी बना के पूरा कंप्लीट करके शो करती हूँ। आप देख सकते हैं मैंने अपना डिज़ाइन कंप्लीट किया है और बहुत ही खूबसूरत दिखता है। ये इसका बैक साइड है। ये बेसिकली टू रोज़ वाला डिज़ाइन है, तो आप इस पर अगर सेम कलर्स के साथ टू रोज़ बनाना चाहते हैं तो सेम कलर के साथ भी बना सकते हैं। मैंने टू कलर्स यूज़ किए हैं तो आप टू कलर्स भी यूज़ कर सकते हैं। आप इसको कॉटन थ्रेड से भी बना सकते हैं, बहुत खूबसूरत लगता है। और इसे आप अपने शर्ट के दामन पे भी बना सकते हैं, इसे बहुत खूबसूरत लगेगी आपकी शर्ट। I hope आज का डिज़ाइन आपको पसंद आया होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी नए डिज़ाइन के साथ। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।